Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम करंट अफेयर्स 2020 के दिसंबर महीने के करंट अफेयर्स क्वेश्चन देखेंगे, क्योंकि दिसंबर महीने के करंट अफेयर्स की जो वीडियो है वो नहीं आ पाई थी। RRB NTPC के एग्जाम एनालिसिस में लगातार बिजी होने की वजह से ये थोड़ा लेट हुआ है, लेकिन सभी क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट हैं दिसंबर 2020 के, इसके सभी क्वेश्चन देखेंगे। लगभग 90 प्रश्न इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। इस वीडियो का PDF फाइल आपको हमारे android app पर मिल जाएगा। करंट अफेयर्स सेक्शन में आप जाएंगे तो आपको PDF के टैब में जाना है, करंट अफेयर्स सेक्शन में जाना है, वहाँ पर आपको लेटेस्ट PDF जो है वो दिसंबर 2020 का करंट अफेयर्स मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, विश्व एड्स दिवस हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? 1 दिसंबर को मनाया जाता है। इसके बाद है, भारतीय नौसेना ने 1 दिसंबर 2020 को बंगाल की खाड़ी में किसके नेवल वर्जन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो ये आंसर हो जाएगा ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल। इसके बाद है, फीफा की फाइनल रैंकिंग 2020 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा? यानी दिसंबर 2020 तक की ये रैंकिंग है, इसमें फाइनल जो रैंकिंग साल 2020 की आई, इसमें कौन सा देश नंबर 1 पर रहा? तो आपको याद रखना है बेल्जियम। इसके बाद है, कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने सबसे ज़्यादा तलाश यानी खोज किए जाने वाले शब्द के तौर पर किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2020 घोषित किया है? तो ये कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने चुना है क्वारंटाइन शब्द को, ठीक है, जो कोरोना के लिए हम लोग क्वारंटाइन वर्ड यूज़ करते हैं, ठीक है, तो उसके वर्ड ऑफ द ईयर के लिए कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने इस शब्द को चुना है। इसके बाद क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के स्वास्थ्य मंत्रालय ने अपने देश के सभी नागरिकों को फ्री कोरोना वैक्सीन टीका जो है वो देने की घोषणा की है? तो ये शुरुआत में ही फिनलैंड ने कहा था। इसके बाद है, किस देश ने अगले 10 वर्षों के लिए बौद्धिक संपदा परीक्षा और संरक्षण पर सहयोग के लिए भारत के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो अमेरिका इसका आंसर होगा। भारत के किस राज्य की विधानसभा ने अपने राज्य में ऑनलाइन गेमिंग पर प्रतिबंध लगाने वाला विधेयक पारित किया है? यानी ऑनलाइन गेमिंग पर वहां पर बैन लगाया गया है, उसके लिए विधेयक जो है अभी पारित किया गया है। तो आंध्र प्रदेश की विधानसभा ने ये विधेयक पारित किया है। इसके बाद क्वेश्चन यहाँ पर है कि भारत के किस राज्य ने सरकारी योजनाओं के वितरण के लिए द्वारे सरकार कार्यक्रम शुरू किया है? तो द्वारे सरकार जो है वो पश्चिम बंगाल ने शुरू किया है। भारतीय सेना प्रत्येक वर्ष झंडा दिवस जो है वो कब मनाती है? 7 दिसंबर को हर वर्ष झंडा दिवस मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा पूरे विश्व में मानवाधिकार दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है? 10 दिसंबर को मनाया जाता है। इसके बाद है, डीआरडीओ ने हाल ही में ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल प्रणाली की मारक क्षमता को मौजूदा दो सौ अंठानवे किलोमीटर से बढ़ाकर कितना कर दिया है? 450 किलोमीटर। यानी अब आपको याद रखना है कि जो इसकी मारक क्षमता दो सौ थी वो अब 450 हो गई है। किसकी? डीआरडीओ की ये ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल प्रणाली है, ठीक है, इसकी मारक क्षमता बढ़ गई है। किस लघु फिल्म को तिरानवेवें अकादमी पुरस्कार में भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के तौर पर चुना गया है? तो आंसर होगा शेमलेस। विवाह में पारदर्शिता के लिए जो राज्य कानून लाने की योजना बना रहा है उसका नाम है असम। इसके बाद है भारत ने एक एंटी रेडिएशन मिसाइल रुद्रम एक का परीक्षण किया है। एंटी रेडिएशन मिसाइल रुद्रम वन को किस वर्ष तक सेना में शामिल किया जा सकता है? वर्ष 2022 तक एंटी रेडिएशन मिसाइल रुद्रम वन जो है वो भारतीय सेना में शामिल हो सकता है। किस राज्य ने छोटे जानवरों के लिए अपना पहला इको ब्रिज बनाया है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। उत्तराखंड ने छोटे जानवरों के लिए पहला इको ब्रिज बनाया है। इसके बाद क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक ने किस प्रणाली की अवधि बढ़ाकर 24/7 यानी 24 घंटे सातों दिन कर दी है? तो आरटीजीएस प्रणाली की जो सिस्टम, आरटीजीएस जो सिस्टम है, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट जिसको हम लोग कहते हैं, ये पेमेंट ट्रांसफर करने का सिस्टम है, इसी तरह से जैसे कि एनईएफटी है, ठीक है। तो आरटीजीएस की जो समय सीमा है अब वो अवधि कितनी हो गई है? चौ-, 24 घंटे सातों दिन कर दी गई है। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने दिल्ली कैंट में किस अस्पताल में आईसीयू बेड की संख्या को बढ़ाती करके जो है 500 कर दिया है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसके बाद है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और ग्लोबल फार्मा ज्वाइंट एस्ट्राजेनेका के साथ मिलकर किस कोविड वैक्सीन के लिए साझेदारी की है? तो उस वैक्सीन का नाम है कोविशील्ड। भारत की कौन सी फार्मास्यूटिकल कंपनी हर साल रूस के स्पुतनिक 5 कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की 100 मिलियन से अधिक खुराक का निर्माण करेगी? तो आंसर होगा हेटेरो। इसके बाद है हाल, हाल ही में किस देश के वैज्ञानिक ने प्रकाश आधारित दुनिया का पहला क्वांटम कंप्यूटर बनाने का दावा किया है? तो ये आंसर हो जाएगा चाइना। इसके बाद है हाल ही में किस देश, किस बैंक ने सशस्त्र सेना झंडा दिवस कोष में 10 करोड़ रुपए का योगदान करने का निर्णय लिया है? तो एसबीआई ने यह निर्णय लिया है। इसके बाद है साग-, साखिर ग्रां प्री बहरीन में जो हुआ है फार्मूला 2 रेस जीतने वाले पहले भारतीय ड्राइवर कौन बन गए हैं? जिहान दारूवाला। याद रखिएगा, बहुत अच्छा सवाल है ये। बहरीन का ये Sakhir Grand Prix formula 2 race जो है ये जीतने वाले पहले भारतीय ड्राइवर बने हैं। इनका नाम है जोहान दारूवाला, ठीक है, जिहान दारूवाला। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पर है, भारत के किस राज्य में देश का पहला टायर पार्क स्थापित किया जाएगा? तो आंसर होगा वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल। अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस कब मनाया जाता है? 7 दिसंबर को मनाया जाता है। दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ यानी डीडीसीए ने हाल ही में किस पूर्व क्रिकेटर को सलाहकार समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया है? आंसर होगा अतुल वासन। इसके बाद है राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस किस दिन मनाया जाता है? 2 दिसंबर को मनाया जाता है। इसके बाद क्वेश्चन है हाल ही में किस राज्य को कीवी को किस राज्य के कीवी को जैविक प्रमाण पत्र यानी ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट दिया गया है? अरुणाचल प्रदेश। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा।
अगला प्रश्न है, भारतीय मूल के किस हेल्थ एक्सपर्ट को विश्व स्वास्थ्य संगठन का सीईओ नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा अनिल सोनी, अनिल सोनी, ठीक है। हेल्थ एक्सपर्ट हैं ये भारतीय मूल के, जिनको विश्व स्वास्थ्य संगठन फाउंडेशन का सीईओ नियुक्त किया गया है। अगला सवाल यहाँ पर है, भारतीय नौसेना पनडुब्बी दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो भारतीय नौसेना पनडुब्बी दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 8 दिसंबर को, ठीक है। इसके बाद है, कौन सा देश चांद पर अपना राष्ट्रीय झंडा फहराने वाला दुनिया का दूसरा देश बन गया है? तो आंसर होगा चीन। इसके बाद सवाल पूछा गया है यहाँ पर, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने नई बैग पॉलिसी जारी की है जिसमें बैग का भार कितने किलोग्राम से अधिक नहीं होगा? 5 किलोग्राम से अधिक नहीं होगा। ये केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय का निर्देश है कि जो बैग होता है बच्चों के पीठ पर, उस बैग जो है वो कितना होना चाहिए? 5 किलोग्राम से ज़्यादा का वजन नहीं होना चाहिए, यानी जो बुक है वो बुक ज़्यादा भारी नहीं होनी चाहिए। इसकी वजह से बैग का वजन जो है वो डिसाइड किया गया है। इसके बाद है, किस पत्रकार लेखक को उनके उपन्यास the city and the sea के लिए तीसरे रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो नाम है इनका राजकमल झा। फोर्ब्स की तरफ से जारी 100 पावरफुल वुमन लिस्ट में किस महिला को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? एंजेला मर्केल, ठीक है। एंजेला मर्केल फोर्ब्स की तरफ से जारी 100 पावरफुल महिला की जो लिस्ट में नंबर 1 पर हैं। इसके बाद है, हाल ही में किस देश ने महिला, किस देश ने पहली बार अपने कृत्रिम सूर्य को परमाणु संलयन रिएक्टर को सफलतापूर्वक संचालित किया है? तो आंसर होगा चाइना, यानी चीन। इसके बाद है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने पेरिस में साल 2024 में होने वाले खेलों में किस खेल को आधिकारिक तौर पर ओलंपिक खेलों का दर्जा दे दिया है? तो आंसर होगा ब्रेक डांस। इसके बाद क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत किस स्थान पर है? 10वें स्थान पर है। इसके बाद है, केंद्र सरकार ने चालू वित्त वर्ष में आत्मनिर्भर भारत यो-, सरकार रोजगार योजना के लिए कितने करोड़ रुपए खर्च करने की मंजूरी दी है? 1584 करोड़। इसके बाद देखिए अगला सवाल यहाँ पर है, अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर को, यानी ह्यूमन राइट्स डे। मानवाधिकार दिवस जो ये 2020 के लिए विषय क्या था ये पूछा गया है, फिर से बेहतर मानव अधिकारों के लिए खड़े हो जाओ, ये इसका सब्जेक्ट था। वॉलमार्ट ने किस देश से वर्ष 2027 तक 10 अरब डॉलर का निर्यात करने की घोषणा की है? भारत। अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस यानी इंटरनेशनल माउंटेन डे कब मनाया जाता है? 11 दिसंबर को। हाल ही में भारतीय मूल के किस सांसद को कांग्रेशनल प्रोग्रेसिव कॉकस यानी सीपीसी की अध्यक्ष के तौर पर चुना गया है? तो आंसर होगा प्रमीला जयपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी की ओर से जारी ताज़ा वनडे रैंकिंग में पहले स्थान पर कौन बल्लेबाज हैं? तो नाम याद रखिएगा विराट कोहली। आईसीसी की लेटेस्ट रैंकिंग दिसंबर 2020 के अकॉर्डिंग आप इनको याद रखिएगा। पहले स्थान पर रोहित शर्मा दूसरे स्थान पर हैं।
इसके बाद ये वनडे की रैंकिंग है। इसके बाद देखिए अगला सवाल यहाँ पर है, हाल ही में किस बैंक ने आत्मनिर्भर महिला स्वर्ण योजना की शुरुआत की है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बैंक ऑफ बड़ौदा। इसके बाद है विश्व आर्थिक मंच 2021 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो यह आंसर होगा सिंगापुर। विश्व स्क्वैश फेडरेशन के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? जेना वोल्ड्रीज को चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, खेल मंत्रालय संन्यास ले चुके खिलाड़ियों को रोजगार मुहैया कराने के लिए कितने खेलो इंडिया केंद्र जो है वो खोलेगी? ये खेल मंत्रालय जो है वो संन्यास ले चुके सभी खिलाड़ियों के लिए रोजगार मुहैया कराने के लिए खेलो इंडिया केंद्र की स्थापना करेगी। तो ऐसे 1000 खेलो इंडिया केंद्र जो है वो खोले जाएंगे खेल मंत्रालय के द्वारा। डाबर इंडिया लिमिटेड ने किस बॉलीवुड स्टार को डाबर च्यवनप्राश का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो अक्षय कुमार को याद रखिएगा आप। इसके बाद हाल ही में किस देश की सेना ने सेनाध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवाने को गार्ड ऑफ ऑनर के सम्मान से सम्मानित किया है? सऊदी अरब ने सम्मानित किया है। किस फुटबॉल खिलाड़ी ने हाल ही में FIFA best men's player award जीत लिया है? रॉबर्ट लेवांडोस्की, जो कि पोलैंड के खिलाड़ी हैं। अगला सवाल यहाँ पर है, भारत और किस देश के बीच लगभग 55 वर्ष के बाद चिलहटी हल्दीबारी रेल लाइन फिर से शुरू हो गई है? तो आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। पेटा इंडिया ने किस अभिनेता को साल 2020 का हॉस्टेज वेजिटेरियन सेलिब्रिटी ट्रॉफी से सम्मानित किया है? हॉस्टेज वेजिटेरियन सेलिब्रिटी ट्रॉफी से सम्मानित किया गया है सोनू सूद को। अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस किस दिन मनाया जाता है? देखिए ये अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस है, एक प्रवासी भारतीय दिवस होता है जो आप सबको पता है कि वो 9 जनवरी को मनाया जाता है। ठीक है, ये अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस है, ये 18 दिसंबर को मनाया जाता है। रक्षा मंत्रालय ने सेना के तीनों अंगों के लिए जितने करोड़ रुपए की लागत से हथियार व सैन्य उपकरण की खरीद को मंजूरी दे दी है? 28,000 करोड़ रुपए। इसके बाद अगला सवाल यहाँ पर है, किस देश का चांग ई फाइव यान चंद्रमा की सतह से पत्थर और मिट्टी के नमूने लेकर पृथ्वी पर लौटा है? तो चांग ई फाइव जो है वो किसका यान था? चीन का यान है, ठीक है, जो चंद्रमा पर भेजा गया था। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने स्वदेशी तरीके से विकसित किस मिसाइल को ओडिशा के बालासोर तट से सफल परीक्षण किया है? तो ये किया गया है पृथ्वी टू। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी की तरफ से जारी मानव विकास सूचकांक यानी human development index HDI index जो है इसमें भारत किस स्थान पर रहा? 131। हाल ही में किस देश ने Angara A five heavy lift rocket को लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा रूस। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने वर्ष 2023 एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी लगातार दूसरी बार किस राज्य को सौंपे जाने की घोषणा की है? तो आंसर हो जाएगा ओडिशा। यानी 2023 का एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप कहाँ पर होगा? ओडिशा इसकी मेजबानी करेगा।
अगला सवाल है, सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने जस्टिस हिमा कोहली को किस राज्य के हाईकोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस नियुक्त किया है? तो हिमा कोहली तेलंगाना की पहली महिला चीफ जस्टिस बनी है। विजय दिवस किस दिन मनाया जाता है? 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है। नीति आयोग ने हाल ही में सार्वजनिक स्वास्थ्य निगरानी के लिए किस नाम से श्वेत पत्र जारी किया है? तो नाम है विजन 2035। संयुक्त अरब अमीरात के अबू धाबी में आयोजित अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2020 का आखिरी सीजन किसने जीता है? मैक्स वेरस्टैपेन ने। अगला सवाल है, ऊर्जा संरक्षण दिवस किस दिन मनाया जाता है? 14 दिसंबर को मनाया जाता है। दक्षिण अफ्रीका टेस्ट टीम का नया कप्तान किसे बनाया गया है? क्विंटन डिकॉक को दक्षिण अफ्रीका के टेस्ट टीम का कैप्टन बनाया गया है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपनी सरकारी मदरसों और संस्कृत स्कूलों को बंद करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो असम राज्य सरकार ने ये मंजूरी दी है। विश्व अल्पसंख्यक दिवस कब मनाया जाता है? 18 दिसंबर को विश्व अल्पसंख्यक दिवस मनाया जाता है। हाइपरसोनिक विंड टनल HWT परीक्षण सुविधा प्राप्त करने वाला तीसरा देश कौन बन गया है? तो आंसर होगा इंडिया। ठीक है, इसके बाद देखिए अगला सवाल है, हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने भारत, जापान और किस देश के प्रधानमंत्रियों को लीजन ऑफ मेरिट से सम्मानित किया है? तो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय किसान दिवस का आयोजन किस दिन किया जाता है? 23 दिसंबर को किया जाता है। इसके बाद सवाल यहाँ पर है, फार्मूला वन के किस दिग्गज खिलाड़ी और सात बार के चैंपियन को 20 दिसंबर को बीबीसी का साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया? लुइस हैमिल्टन। इसके बाद है, किस दिग्गज फिल्म अभिनेता को अमेरिका के न्यू जर्सी में लाइफ टाइम अचीवमेंट के अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा धर्मेंद्र। ठीक है, हाल ही में किस देश ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लीजन ऑफ मेरिट पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो आंसर हो जाएगा अमेरिका ने, यूएसए ने। इसके बाद देखिए राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? तो नेशनल मैथमेटिक्स डे जो है वो 22 दिसंबर को मनाया जाता है। किस देश ने विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का निर्माण किया है? तो आंसर हो जाएगा चाइना यानी चीन। हाल ही में किस राज्य के बंदरों के लिए किस राज्य में बंदरों के लिए एक बचाव और पुनर्वास केंद्र यानी मंकी रिहैबिलिटेशन सेंटर की स्थापना की गई है? तेलंगाना में की गई है। राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस नेशनल कंज्यूमर राइट्स डे किस दिन मनाया जाता है? 24 दिसंबर को। इसके बाद है सवाल, उद्योग मंडल एसोचैम के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार किसने संभाला है? विनीत अग्रवाल ने। इसके बाद है, हाल ही में किस निगरानी पोत को भारतीय तटरक्षक बल में शामिल कर लिया गया? आंसर होगा सुजीत। अमेरिकी स्पेस फोर्स ने कहा है कि हाल ही में अपने जवानों को कौन सा नया नाम दिया गया है? अमेरिकी स्पोर्ट्स स्पेस फोर्स ने हाल ही में अपने जवानों को गार्जियंस नाम दिया है। किस राज्य में भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी स्थापित की जाएगी? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, गुजरात में की जाएगी। इसके बाद है सुशासन दिवस भारत में कब मनाया जाता है? 25 दिसंबर को मनाया जाता है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने विश्व के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम बनाने की घोषणा की है? तो आंसर हो जाएगा ओडिशा। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में देश की पहली ड्राइवर रहित मेट्रो रेल का उद्घाटन किया है? इंपॉर्टेंट सवाल है, दिल्ली में। और आईसीसी ने किस भारतीय क्रिकेटर को दशक का सर्वश्रेष्ठ वनडे प्लेयर चुना है? विराट कोहली को। इसके बाद क्वेश्चन है, आईसीसी ने किस पूर्व भारतीय कप्तान को दशक के ICC spirit of the cricket award से सम्मानित किया है? महेंद्र सिंह धोनी को। इसके बाद देखिए अगला सवाल यहाँ पर है कि आईसीए किस फुटबॉलर को दशक के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के अवार्ड से सम्मानित किया गया है? क्रिस्टियानो रोनाल्डो को। और संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस साल के अंत तक चंद्रमा का चंद्रमा पर पहला परमाणु रिएक्टर स्थापित करने की योजना तैयार की है? वर्ष 2026 तक। हाल ही में किस राज्य ने अप-, में अपने भारत के पहले पॉलिनेटर पार्क का उद्घाटन किया है? किस राज्य ने किया है? उत्तराखंड ने किया है। इसके बाद है सवाल, आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में प्रथम स्थान पर किस देश की टीम है? तो आंसर हो जाएगा न्यूजीलैंड। ये टेस्ट रैंकिंग की बात है, दिसंबर 2020 तक की बात है, इसको अच्छी तरह से आप याद रखिए। इसके बाद देखिए केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस मिसाइल प्रणाली के निर्यात को 30 दिसंबर 2020 को मंजूरी प्रदान की है? तो इस मिसाइल का नाम है आकाश मिसाइल। अगला सवाल है, मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ते हुए एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो इनका नाम है झोंग शानयान, ठीक, झोंग शानशान, ठीक है। ये मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ते हुए एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन चुके हैं। तो अब कभी भी आपसे सवाल पूछेगा कि एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है, तो देखिए दिसंबर 2020 तक एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति झोंग शानशान है, ये आपको याद रखना है। अब मुकेश अंबानी आप आंसर नहीं कीजिएगा, लेकिन अगर ये सवाल आपको पहले पूछ दे कि अक्टूबर में कौन थे, अक्टूबर 2020 के हिसाब से, जैसे कि RRB NTPC में पूछा जा रहा है कि अक्टूबर 2020 के हिसाब से सवाल पूछा जा रहा है, तो फिर आप मुकेश अंबानी ही आंसर कीजिएगा, ठीक है। इस वीडियो का PDF फाइल आपको हमारे एंड्रॉइड ऐप पर मिल जाएगा। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.